Welcome to my channel. आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि domicile certificate कैसे बनाते हैं। तो हमें क्रोम ब्राउज़र पे चलना होगा। क्रोम ब्राउज़र पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हम लिखेंगे, ये आपने लिखना है सेम यही jk dot G O V dot in और J K services dot C Z N registration. तो इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस होगा, आपका कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। तो सबसे पहले आपने अपने फ़ोटो को अपलोड करवाना है, राइट। उसके बाद जो है आपने यहाँ पे फर्स्ट नेम लिखना है, जैसे कि मैं लिखने जा रहा हूँ। उसके बाद आपने पेरेंटेज सेलेक्ट करनी है। यहाँ पे आप फादर हैं, हस्बैंड हैं, तो हम यहाँ पे फादर करेंगे। जिनका भी जो कुछ होगा वो वहाँ पे आप कर सकते हैं। थोड़ा सा जूम करेंगे। उसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ भरनी होगी। तो डेट ऑफ बर्थ के लिए आप ये कैलेंडर सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप पीछे जाएंगे, इसको थोड़ा सा जूम करेंगे, यहाँ पे आप इसको खोलेंगे तो आपकी जो डेट ऑफ बर्थ होगी आप वो सिलेक्ट करेंगे, जैसे कि मेरी 91 है। उसके बाद आप डे मंथ सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि मेरा डेट ऑफ बर्थ का मंथ फेब है। और उसके बाद जो है आप डेट सेलेक्ट करें। फिर आपने यहाँ पे जो है वो जेंडर को सिलेक्ट करना है, तो मैं मेल हूँ। इसके बाद आप यहाँ पे हाउस नंबर, हाउस नंबर हमारा जो होगा यहाँ पे दिया हुआ है, तो मैं फमरोद में रहता हूँ, तो इसको हम यहाँ पे फिल करेंगे। उसके बाद दूसरा वाला सेम एड्रेस ही रखेंगे इसका। दूसरा वाला एड्रेस मेरा ठठारका में भी है 38, तो इसको भी हम फिल करेंगे। अब यहाँ पे हम रामबन को फिल करेंगे। उसके बाद तहसील और ये पिन कोड हमारा सेलेक्ट हो चुका है। अब कहता है if your permanent address as current, तो हमारा है, इसको हम यस करेंगे, तो इसलिए ये फिल हो गया। अब यहाँ पे तहसील को सिलेक्ट करना है, वो भी फिल है। अब यहाँ पे हमने फ़ोन नंबर को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे ऊपर वाला जो है वो है लैंडलाइन नंबर, तो वो हमने फिल नहीं करना है, अपने फ़ोन नंबर को फिल करना है, वो मैं कर रहा हूँ। उसके बाद अपनी ईमेल को सिलेक्ट करना है, nine five nine six six seven, हाँ थोड़ा सा गलत हो गया था। हाँ, उसके बाद आप मेल पे जाएंगे, मेरा मेल एड्रेस ये वाला है। तो इसके बाद आप जो है यहाँ पे लॉगिन आईडी करेंगे, जैसे मेरी लॉगिन आईडी ये रहेगी। फिर इसको चेक अवेलेबिलिटी भी करनी है, थोड़ा सा टाइम लग जाएगा इसमें, नेटवर्क काफ़ी स्लो है। हाँ, तो आपने देखना है कि Idress Dev जो है वो अवेलेबल है। तो इसके बाद आपने जो है यहाँ पे अपना क्वेश्चन सेलेक्ट करना है फॉर सिक्योरिटी रीज़न। तो आपने आ, जैसे कि which is what is your favourite book, तो आपकी फेवरेट बुक कौन सी है वो आपने यहाँ पे लिख लेना है। जैसे कि मेरी फेवरेट बुक कुरान है, आप कुछ भी भर सकते हैं। उसके बाद आपने इसको जो है सिक्स एस थ्री ये आपका कैप्चा है, आप इसको प्रीव्यू करेंगे। थोड़ा सा टाइम लगेगा प्रीव्यू होने में, क्योंकि ये साइट जो है अभी फर्स्ट फर्स्ट जो है वो हो चुकी है, तो इसलिए आप यहाँ पे देखेंगे कहीं पे कोई फॉल्ट तो नहीं है। ये please select the login ID which can be, इसको आप प्रीव्यू करेंगे। आप क्या area code allows three and maximum five digit only and it should start with zero. Actually हमारे पास इसमें तो भरने के लिए कुछ नहीं है, हमने कहीं फ़ोन नंबर गलत भरा होगा। हाँ, ये गलत भरा है हमने, क्योंकि ये हमारे पास, इसको हम ख़त्म करेंगे, को भरने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब हम इसको प्रीव्यू करेंगे। राइट, थोड़ा सा टाइम लगेगा। अब जब आप इसको प्रीव्यू करोगे तो ये कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। तो अब आपने इसको सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद कुछ ऐसी आईडी होगी, तो इसको आपने पहले जो है स्क्रीनशॉट करके रखना है। तो ये आपकी जो है रजिस्ट्रेशन हो चुकी है। यहाँ पे आपने जो है अपना जो लॉगिन पासवर्ड है उसको अपनी जो है नोटबुक पे लिख कर रखना है। जैसे मेरा है Idress Dev और और पासवर्ड जो मेरा है वो है एक्स you one nine और ये जैसे एस जैसा और फिर है ये एंड जैसा। तो अब हम जाएंगे यहाँ पे जो है आपके ऊपर मैं जूम कर रहा हूँ, यहाँ पे यहाँ पे आपको जो है लॉगिन मिलता है। तो आप यहाँ पे लॉगिन पे जो है वो क्लिक करेंगे। ये पूछ रहा है if you are, हाँ अब ये लॉगिन पे आ गया। तो अब यहाँ पे लॉगिन पे आपने जो है अपनी आईडी देनी होगी जो आपने लिख कर रखी है अपनी नोटबुक पे। जैसे कि मेरी आईडी है I D R E S S T E V और उसके बाद आपने अपना पासवर्ड सेलेक्ट करना है। जैसे कि मेरा पासवर्ड है एक्स you one nine और फिर ये एस और फिर हमारे पास ये एंड, और इसके बाद हमारा जो है यहाँ पे एज अ रूल हमारे पास क्या है, एडमिनिस्ट्रेटर है, हम सिटीज़न हैं, तो फिर हमने कैप्चा भरना है। कैप्चा हमारे पास जो है वो है छोटा जेड और फिर है टी, फिर छोटा जेड, फिर है डी, फिर है जी और फिर है वी, और फिर उसके बाद हमने इसको सबमिट कर देना है।
हाँ, यहाँ पे ये बोल रहा है कि आपने जो है करना क्या है, आपने अब अपने पासवर्ड को, जो ऑटो जनरेटेड पासवर्ड आपके पास आया था, उसको चेंज करना है। तो यहाँ पे आप कोई भी पासवर्ड दे सकते हैं, जैसा कि आप सोचिए, तो वो फिर आपने लोगों तक नहीं पहुँचाना है, वो एक सीक्रेट है। उस पासवर्ड को आप यहाँ पे लिख सकते हैं। तो इसमें हमने नया पासवर्ड लगा दिया है। अब हम सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो ये कुछ ऐसा अपडेट हो गया है। तो आप यहाँ पे ई सर्विस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, अब इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। तो इसके बाद आपने जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव, जो आप यहाँ पे दिख रहे हैं, थोड़ा सा जूम कर लेंगे इसको, जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव पे क्लिक करना है, थोड़ा सा लेके जाएंगे तो एप्लीकेशन फॉर domicile certificate, इसको हमने जो है वो करना है क्लिक। क्लिक क्लिक करने के बाद आपका हाफ तो भरा हुआ होता है, तो यहाँ पे फिर आपने जो है इसको थोड़ा सा जूम करेंगे। जूम करने के बाद फिर कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। तो यहाँ पे नेम ऑफ the mother आपने लिखना है, राइट। आगे बेगम है, B E G U M, और पहले से मेल दिया हुआ है। अब यहाँ पे आपका आधार नंबर चाहिए होगा। अब यहाँ पे आपने जो है जो डॉक्यूमेंट सेलेक्ट किया, जैसे मैंने यहाँ पे पीआरसी को सेलेक्ट किया हुआ है, परमानेंट रेजिडेंट सर्टिफिकेट होल्डर, तो इसकी फ़ोटो कॉपी आपने जो है अपलोड करनी है फाइल्स में जाके। तो ये कहता है कि ओरिजिनल और attested copies are only to be scanned and attached. दूसरा, size of the uploaded attachment should be more than 250 KB तक होना चाहिए। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ से वापस जाना होगा। तो हम यहाँ पे कंप्रेसर में जाएंगे, जैसे कि पहले भी दिखाया हुआ है मैंने। तो हम जब कंप्रेसर में जाएंगे तो यहाँ पे हम फ्रॉम the फोल्डर से हम सेलेक्ट करेंगे। तो हम यहाँ पे ये करेंगे, पिक्चर्स में जाएंगे और यहाँ पे हम कैमरा में जाएंगे। तो कैमरा में हम सर्च करेंगे कि उसकी पिक्चर्स हमारे पास है। तो हमारे पास जो है हमने सेलेक्ट फ्रॉम फोल्डर करना है, जैसे कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ। तो इसके बाद हमने जो है यहाँ पे सेलेक्ट करना है। जैसे ये वाला हमारा फ़ोटो है तो इसको हमने सेलेक्ट किया। अब इसकी क्वालिटी को हम थोड़ा सा कम करेंगे, जैसे कि बतालीस करेंगे। उसके बाद हम इसको कंप्रेस करेंगे। थोड़ा सा टाइम लग गया। ये हमारे पास सिक्सटी के बी बना। तो हमें ज़रूरत है, फिर से चेकआउट करेंगे कि हमें कितना ज़रूरत है, यानी कि 250 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो इसका ये मतलब है कि हमारे पास ठीक है। अब हम उसकी रेजोल्यूशन को चेक करेंगे, क्या इसकी रेजोल्यूशन ठीक है। अगर इसकी रेजोल्यूशन ठीक है तो इसका ये मतलब है कि हम इसको, हाँ बिल्कुल इसकी रेजोल्यूशन बिल्कुल ठीक है, अच्छी तरह से पढ़ा जा सकता है। तो अब हम इसको अपलोड करेंगे। अपलोड करने के लिए हम फिर से आ, इस पेज पे जाएंगे, यहाँ पे थोड़ा सा रुकेंगे और इसके बाद जो है हम परमानेंट सर्टिफिकेट को चूज़ करेंगे। ये हम फिर फाइल में जाएंगे। फाइल के बाद हमारा जो ये वाला फ़ोटो है इसको हम सेलेक्ट करेंगे। इसको हमने सेलेक्ट किया। थोड़ी सी प्रॉब्लम है, फिर से हम इसको सेलेक्ट करेंगे। फाइल्स में जाके हम इसको सेलेक्ट कर रहे हैं, हो नहीं पा रहा है, कोई प्रॉब्लम है, हमें देखनी होगी कि ये प्रॉब्लम क्या है। प्रीव्यू करने के बाद हमारा कुछ ऐसा इंटरफेस आया। तो हम इसको अब जो है एक बार फिर हम आपको इसका इंटरफेस पूरा दिखाएंगे। सेलेक्ट करेंगे, चेकआउट करेंगे, हमारा तकरीबन सारा ठीक है। इसके बाद हम इसको डायरेक्टली सबमिट करेंगे। सबमिट, अब हम सबमिट में जाएंगे, राइट, ये हमारा सबमिट हो गया। इस पे हम क्लिक करेंगे तो ये हमारा सबमिट हो रहा है। थोड़ा सा टाइम लग रहा है।
जब ये सबमिट हो गया तो हमारा कुछ ऐसा इंटरफेस आ गया, लेकिन ये कहता है प्रिंट रिसिप्ट। अब रिसिप्ट को हमने प्रिंट करना है। इसमें भी थोड़ा टाइम लग रहा है क्योंकि नेट काफ़ी स्लो है। ये हमारा प्रिंट हो चुका है। इसको मैं जूम आउट करूँगा तो आपको सब कुछ दिखाऊंगा। पहले हमारी application detail, so application number, हमारे पास जो एप्लीकेशन नंबर बना वो बना डूम ज़ीरो नाइन थ्री फोर एक्स्ट्रा, ये आप देख सकते हैं। इसके बाद हमारा जो फ़ोटो अपलोड हुआ वो ये वाला है, बहुत अच्छे से। फिर आपके पास जो पर्सनल यहाँ पे दिया हुआ है वो सब इधर दिया हुआ है और आप इस डिटेल को देख सकते हैं। Domicile certificate, तो इस तरह से आप जो हैं अगर परमानेंट रेजिडेंट हैं, अटैचमेंट परमानेंट रेजिडेंट को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं और इसको आप प्रिंट भी कर सकते हैं। जैसे कि हम डाउनलोड पे हम क्लिक करेंगे, अभी मैंने फर्स्ट टाइम बनाई हुई है, पता भी नहीं है आगे क्या होगा। आइए देखते हैं। हाँ, ये भी कोई फ़ाइल डाउनलोड हुई है तो हम इसको चेकआउट करते हैं कि फ़ाइल कौन सी डाउनलोड हुई है। ओपन होने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है, आपको थोड़ा सा पेशेंस की ज़रूरत है, सॉरी। हाँ, ये हमारी परमानेंट सर्टिफिकेट जो हमने यहीं से अटैच की थी, वही परमानेंट सर्टिफिकेट ये डाउनलोड हो रही है। तो इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए, आप चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। एक्चुअली ये एजुकेशनल चैनल है, लेकिन ये भी एजुकेशन के ही रिलेटेड एक है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मैंने देखे हैं जो आ, खुद तो काम नहीं कर पा रहे हैं। थ्री हंड्रेड रुपीज़ जो है वो दे दे रहे हैं ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए, तो उनके लिए स्पेशली ये वीडियो है ताकि आपका तीन सौ रुपये जो है बच जाए। तो आपने देखा ऑब्वियसली मैंने कुछ भी नहीं किया, सिर्फ कुछ जो है वो फॉर्म्स भरे, फिल करे, क्रॉप्स के फ़ोटो को। तो इस तरह से आप भी अपने फ़ोटोज़ को क्रॉप कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बोला वीडियो कंप्रेसर से आप अपने वीडियो को भी क्रॉप कर सकते हैं और अपने फ़ोटो को भी क्रॉप कर सकते हैं। क्रॉप नहीं बल्कि उनकी जो है साइज़ को आप कम कर सकते हैं विदाउट जो है वो लूजिंग द रेजोल्यूशन, तो उसका वो रेजोल्यूशन भी लूज़ नहीं होगा। तो प्लीज़ सब्सक्राइब चैनल को कीजिएगा, उसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और आप जो है लाइक बटन भी दबा सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर नहीं पसंद आई होगी तो आप डिसलाइक भी दबा सकते हैं। और इसके बाद आप नीचे मुझे कमेंट में भी लिख सकते हैं। Thank you very much for being the part of this video. Thank you.